नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं अब तक की प्रमुख सुर्खियों पर। आतंकियों ने कुलगाम जिले के आरे इलाके में इलाकाई देहाती बैंक शाखा के बैंक मैनेजर को बनाया निशाना। बैंक मैनेजर को घायल अवस्था में कराया गया अस्पताल में भर्ती। शोपियां के सेंडो के एक निजी वाहन में विस्फोट, तीन जवान हुए घायल। अवैध स्टोन क्रशर्स व मिक्सिंग प्लांट से पर्यावरण को हो रहे नुकसान को लेकर हाईकोर्ट ने पांच हजार रुपए के जुर्माने के साथ रिपोर्ट पेश करने के दिए निर्देश। और कश्मीर में सेना और पुलिस के बल पर नहीं होगी शांति, लोगों के दिलों को जीतने से बनेगी बात, कहा डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने। जम्मू कश्मीर में शोपियां के सेडो में किराए के एक निजी वाहन में विस्फोट हो गया। इससे तीन जवान घायल हो गए, उन्हें अस्पताल भर्ती कराया गया है। आईजीपी कश्मीर का कहना है कि हादसा हथगोले के कारण या फिर वाहन के अंदर पहले से लगाए गए आईईडी या फिर बैटरी की खराबी की वजह से हुआ है। इसकी जांच की जा रही है। जो जानकारी सामने आएगी वह साझा की जाएगी। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार ये घटना आज तड़के लगभग तीन बजे के करीब हुई। विशिष्ट खुफिया एजेंसी के आधार पर सेना का एक दल सर्च ऑपरेशन चलाने के लिए जिला शोपियां के पातीतोहान इलाके में रवाना हुआ। सेधो से लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर सेना द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे निजी वाहन में एक जोरदार विस्फोट हुआ। विस्फोट में वाहन के आगे परखच्चे उड़ गए और इससे विस्फोट में सेना के तीन जवान घायल हो गए। आशंका ये जताई जा रही है कि विस्फोट या तो आईईडी या फिर ग्रेनेड या फिर गाड़ी में लगी बैटरी के खराब होने की वजह से हुआ है। हालांकि इसकी जांच शुरू कर दी गई है। अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक मुकेश सिंह का कहना है कि अमरनाथ यात्रा के दौरान खलल डालने के लिए पाकिस्तान सीमा पार से आतंकियों की घुसपैठ करवाने की के साथ ड्रोन की मदद से हथियार भेजने की फिराक में है। ऐसे में सुरक्षा एजेंसी को सतर्क रहकर पाकिस्तान के इस नापाक इरादे को विफल बनाना है। एडीजीपी जम्मू मुकेश सिंह ने ये बात अमरनाथ यात्रा की सुरक्षा संबंधी तैयारियों को लेकर जम्मू में आयोजित बैठक के दौरान कही। बैठक में विभिन्न सुरक्षा एजेंसियों के अधिकारी मौजूद रहे। एडीजीपी मुकेश सिंह ने कहा कि जिला जम्मू, सांबा और कठुआ में पुलिस को अन्य सुरक्षा एजेंसियों के साथ मिलकर 24 घंटे अलर्ट रहना होगा। जिन स्थानों पर ड्रोन से हथियार गिराए जाने की संभावना है, में सतर्कता को बढ़ाना होगा। जिन पॉइंट पर घुसपैठ की आशंका है, में सुरक्षा बलों की मौजूदगी को बढ़ाना होगा। दिन के साथ रात के समय राष्ट्रीय राजमार्ग पर नाका लगाकर सुरक्षा को पुख्ता बनाया जाए। इसके लिए रात के समय जवानों की पेट्रोलिंग करने पर बल दिया जाए। विभिन्न सुरक्षा एजेंसियां आपस में मिलजुल कर दुश्मन देश के नापाक इरादों को विफल बनाएं।
पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि कश्मीर में सेना और पुलिस के बल पर शांति बहाल नहीं होगी। इसके लिए तमाम सियासी दलों से बात कर घाटी को इस हालात से बाहर लाना होगा, लोगों के दिलों को जीतना होगा। उन्होंने केंद्र सरकार को आगाह करते हुए कहा कि कश्मीर घाटी में अल्पसंख्यक कर्मियों की सुरक्षा के साथ ही अमरनाथ यात्रा को महफूज बनाना होगा। यदि यात्रा को लेकर एक भी घटना होती है तो इसका न सिर्फ जम्मू कश्मीर बल्कि देश भर में असर होगा। फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि कश्मीर के हालात चिंताजनक है। एक दशक से कश्मीर में तैनात शिक्षक रजनी बाला को शहीद कर दिया गया, जहां हिंदू भी मारे जा रहे हैं और मुस्लिम भी निशाना बनाए जा रहे हैं। ये दर्शाता है कि कश्मीर के हालात कैसे हैं। उन्होंने कहा कि यह सुरक्षा को लेकर संकट की स्थिति है। इससे निपटने के लिए केंद्र सरकार तमाम सियासी दलों को बुलाए। हालात से निपटने के लिए ऐसा रास्ता खोजे जो कारगर हो। लोगों के दिल जीतने से बात बनेगी। अवैध स्टोन क्रशर्स व मिक्सिंग प्लांट से पर्यावरण को पहुंच रहे नुकसान को लेकर दायर जनहित याचिका में हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच ने प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को 5000 रुपये जुर्माना के साथ रिपोर्ट पेश करने के निर्देश दिए। बेंच ने कहा कि प्रदेश में कितने अवैध स्टोन क्रशर्स व मिक्सिंग प्लांट चल रहे हैं और उनके खिलाफ कार्रवाई के लिए क्या कदम उठाए गए हैं, इसकी विस्तृत जानकारी दी जाए। बेंच ने कहा कि बोर्ड को 28 दिसंबर 2021 को ये रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया गया था, लेकिन इतना समय बीत जाने के बाद भी रिपोर्ट पेश नहीं की गई। लिहाजा बोर्ड को एक महीने का अतिरिक्त समय दिया जाता है, लेकिन इसके लिए उसे 5000 रुपये जुर्माना अदा करना होगा। हाईकोर्ट ने नौशहरा तहसील के लंबेड़ी ब्लॉक के बीडीसी चेयरमैन को पद से हटाने के फैसले को बरकरार रखा है। बीडीसी चेयरमैन विकास शर्मा के खिलाफ 28 जून 2020 को ब्लॉक के सरपंचों ने अविश्वास प्रस्ताव पारित किया था, जिसके चलते उन्हें पद से हटा दिया गया था। विकास शर्मा ने इसे हाईकोर्ट में चुनौती दी थी, जिसे खारिज करते हुए हाईकोर्ट ने कहा कि कानूनी दायरे में की गई इस कार्रवाई में हस्तक्षेप की कोई जरूरत नहीं। अमरनाथ यात्रा को सुचारू और सुरक्षित संचालन के लिए जम्मू संभाग के रामबन जिले के पंतिहाल इलाके में लोहे के गार्डरों से बनी स्टील टनल को ठीक करने का काम आज से शुरू किया जाएगा। इसके लिए प्रतिदिन सुबह 3 घंटे के लिए जम्मू श्रीनगर हाईवे वाहनों की आवाजाही के लिए बंद रहेगा। बता दें कि रामबन जिले में जम्मू श्रीनगर हाईवे पर स्थित पंतिहाल इलाका पहाड़ों से गिरने वाले पत्थरों के कारण काफी जोखिम भरा रहता है। इस इलाके में अनेक वाहन पहाड़ से गिरने वाले पत्थरों के कारण दुर्घटनाग्रस्त हुए। कई बार परिणाम काफी गंभीर भी रहे, जिसके बाद वाहनों को पहाड़ों से गिरने वाले पत्थरों से सुरक्षित रखने के लिए पंतिहाल इलाके में गार्डरों से ढांचा बनाया गया, ताकि पत्थर इन गार्डरों पर गिरकर सीधे खाई में चले जाएं और नीचे वाहन पूरी तरह से सुरक्षित रहे।
जम्मू कश्मीर प्रशासन व पुलिस विभाग द्वारा सुरक्षा को यकीनी बनाने के लिए दिए जा रहे दावों के बीच आतंकियों ने दक्षिण कश्मीर के कुलगाम जिले के आरे इलाके में एक बैंक मैनेजर को निशाना बनाया है। कुलगाम में इलाकाई देहाती बैंक शाखा के बैंक प्रबंधक पर आज सुबह आरे इलाके में आतंकियों ने गोलियां चला दी। इस हमले में बैंक मैनेजर गंभीर रूप से घायल हो गया। उसे नजदीकी अस्पताल भर्ती कराया गया। हमले के तुरंत बाद ही घटनास्थल पर पहुंचे सेना व पुलिस के जवानों ने इलाके की घेराबंदी कर हमलावरों की तलाशी शुरू कर दी। पुलिस के अनुसार घायल बैंक मैनेजर की पहचान विजय के तौर पर हुई है और वह राजस्थान का रहने वाला बताया जा रहा है। उद्योग क्षेत्र में बिजली किराए की दरों में औसतन 60% तक वृद्धि के प्रस्ताव पर आज वीरवार को पब्लिक हियरिंग हो रही है। इसके बाद जॉइंट इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन दरों में वृद्धि पर अंतिम निर्णय लिया जाएगा। ऐसी उम्मीद है कि जून के पहले पखवाड़े में ही बिजली की नई दरों की अंतिम रूप दे दिया जाएगा। अगर जम्मू पावर डिस्ट्रीब्यूशन कॉरपोरेशन लिमिटेड के प्रस्ताव को ज्यों के त्यों मंजूरी मिल गई तो उद्योग जगत को सबसे अधिक झटका लगेगा और यह औसतन 60% तक की वृद्धि होगी। जम्मू पावर डिस्ट्रीब्यूशन कॉरपोरेशन लिमिटेड ने अपने प्रस्ताव में यह हवाला भी दिया है कि पिछले 6 सालों से बिजली दरों में कोई वृद्धि नहीं की गई। बिजली की मांग व खरीद हर साल बढ़ने की वजह से यहाँ पर राजस्व वसूली घाटा हर साल बढ़ता गया। उन्होंने नई दरें इसी वर्ष अप्रैल माह से लागू करने की सिफारिश करते हुए कहा कि इससे राजस्व वसूली घाटा काफ़ी हद तक कम हो सकता है, लेकिन इस वृद्धि के प्रस्ताव से उद्योग जगत में खलबली मच सकती है और उद्योगपतियों का मानना यह है कि अगर इसकी वृद्धि हुई तो औद्योगिक उत्पादन महंगा हो जाएगा, जिससे पहले से ही लड़खड़ा रहा उद्योग हाशिए पर आ जाएगा। कुलगाम में शिक्षिका रजनी बाला की हत्या के बाद फैली दहशत के कारण 100 से अधिक कश्मीरी पंडितों ने घाटी से जम्मू की ओर पलायन कर दिया है। उत्तरी कश्मीर के बारामूला में कश्मीरी पंडित कॉलोनी के अध्यक्ष अवतार कृष्ण भट्ट के अनुसार मंगलवार से इलाके में रहने वाले 300 परिवारों में से लगभग आधे यहां से जा चुके हैं। रजनी बाला की हत्या के बाद से हम सभी खौफ के माहौल में जी रहे हैं। हम सरकार के जवाब का इंतजार कर रहे हैं। हमने सरकार से कश्मीर से बाहर स्थानांतरित करने के लिए कहा है। हम सुबह तक सरकार के ठोस कदम का इंतजार करेंगे, अन्यथा सब समेट कर चले जाएंगे। जिन लोगों को सरकारी क्वार्टर्स मिले हैं, उनकी चाबियां हम डीसी ऑफिस में सौंप देंगे। अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and Sons, authorised stockist, ACC cement, 45 Transport Nagar, Jammu.
रंगीन खबरों की परत दर परत खोलता है तबसरा।
तबसरा बयां करता है खबर के पीछे की कहानी।
पीर पंचाल से सब कुछ दिखता है।
ब्रेक के बाद बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। कश्मीर में हो रही लगातार टारगेट किलिंग को लेकर पहले राहुल भट्ट की हत्या, अब रजनी बाला की मौत के बाद टीचर्स भी सड़कों पर उतरने के लिए मजबूर हो गए। उन्होंने कहा कि जल्द से जल्द इन एम्प्लॉयज़ को जम्मू में स्थानांतरित किया जाए। उन्होंने कहा कि हर बार जम्मू के एम्प्लॉयज़ को ही इग्नोर किया जाता है, इसका वे पुरजोर विरोध करते हैं और इसी को लेकर उन्होंने सड़कों पर उतरकर जोरदार प्रदर्शन किया।
डिमांड है रिलोकेशन, जम्मू में वापस भेजो, बस एक ही डिमांड है।
बच्चे के सिर से जो है उसकी माँ का या बाप का साया उठ जाए, इसलिए हम चाहते हैं कि हमें जम्मू में भेज दिया जाए ताकि हम अपने बीवी बच्चों के साथ भी कुछ साल गुजारें जो हमारे अंतिम कुछ साल बचे हैं। इसलिए प्लीज़ हमें ट्रांसफ़र करके हमारे घर में भेज दिया। 15 साल का, 14 साल का बहुत बड़ा समय होता है जो हमने बाहर गुजार दिया।
कश्मीर में लगातार हो रही हत्या को लेकर आज बीएसपी भी सड़कों पर उतर आई। उन्होंने कहा कि रजनी बाला की हत्या को लेकर अभी तक किसी भी आतंकी संगठन ने इस बात की जिम्मेदारी नहीं ली है। उन्होंने कहा कि ये बात शक के दायरे को और बढ़ाती है। इसके लिए उन्होंने कहा कि जल्द से जल्द जुडिशरी इंक्वायरी बिठाई जानी चाहिए और रजनी बाला को शहीदों के दर्जे में शामिल किया जाना चाहिए। इसी को लेकर उन्होंने जोरदार प्रदर्शन किया और साथ ही साथ एलजी प्रशासन को सवालों के घेरों में खड़ा किया।
निंदा करते हैं और हमें बड़ी दुख के साथ कहना पड़ता है कि बीजेपी के लोग ये आकर के सिर्फ आश्वासन झूठे दे करके मुलाजमों को ये गलत ढंग से उनके साथ व्यवहार कर रहे हैं और उनको मजबूर कर रहे हैं कि वो वैली में नौकरी करें। हमने दो चार डिमांडें रखी हैं क्योंकि अभी तक रजनी के कातल की कोई भी मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन ने जिम्मेवारी नहीं ली है, इसमें कुछ शक पैदा होता है, तो हम चाहते हैं कि इसके जुडिशियल इंक्वायरी हो और रजनी देवी को शहीदों का दर्जा।
कश्मीर में लगातार हो रही इनोसेंट किलिंग को लेकर आज अपनी पार्टी भी सड़कों पर उतर आई। उन्होंने इनका पूरा समर्थन करते हुए कहा कि इसमें एलजी प्रशासन पूरी तरह से विफल रहा है। रोज किसी ना किसी के मारे जाने की सूचना सामने आती है और ऐसे में एलजी प्रशासन द्वारा कुछ भी नहीं किया जा रहा, इनकी नकेल नहीं कसी जा रही। उन्होंने कहा कि अगर इन लोगों को सिक्योरिटी प्रदान नहीं की गई और इन लोगों को जम्मू में स्थानांतरित नहीं किया गया जो वहां पर कार्यरत हैं कश्मीर में, तो अपनी पार्टी के लोग जम्मू के लोगों के साथ सड़कों पर उतर आएंगे और इसके लिए पूरी तरह से सरकार जिम्मेदार होगी।
हम इसी के साथ आज प्रोटेस्ट रखा है और जो हमारी बहन अपना वाला को ऐसे मारा गया है, हम उसकी कड़ी मरम्मत करते हैं। अभी हम उसका भी विरोध करेंगे, क्योंकि ये ऐसा इनोसेंट लोगों को मार रहे हैं। ये कश्मीर के हो गए हैं कि जो हमारे लोग बच्चे जो उधर नौकरियां कर रहे हैं, उनको अब इन्होंने टारगेट बनाना शुरू किया है। हम ऐसा नहीं होने देंगे, क्योंकि ये जम्मू के लोग अब बाहर निकल जाएंगे। अगर ऐसा हुआ, अगर एलजी साहब होश में नहीं आते हैं, तो हम जम्मू कश्मीर में घुस जाएंगे अपने लोग लेकर।
भाजपा प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र रैना ने घाटी में आए दिन हो रही टारगेट किलिंग्स को लेकर रोष जताया। पार्टी मुख्यालय जम्मू में आयोजित एक पत्रकार वार्ता के दौरान रविंद्र रैना ने इन हत्याओं की निंदा की और इसे आतंकियों की बौखलाहट बताया। उन्होंने कहा कि असल में इन सभी हत्याओं के पीछे पाकिस्तान है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जम्मू कश्मीर में हो रहे विकास से बौखला गया है और बौखलाहट में इस तरह के कदम उठा रहा है, यहाँ की शांति भंग करने के प्रयास कर रहा है। उन्होंने कहा कि हमारे सुरक्षा बल पूरी तरह से समर्थ हैं और जल्द ही आतंकियों को उनके अंजाम तक पहुंचाया जाएगा।
धीरे धीरे अब जम्मू कश्मीर जब अमन भाईचारे की ओर बढ़ रहा है, जब जम्मू कश्मीर में बड़े पैमाने पर केंद्र की नरेंद्र मोदी साहब की सरकार ने बड़े बड़े डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स यहां मंजूर किए, जब केंद्र की सारी नीतियां जम्मू कश्मीर के अंदर लोगों की भलाई की योजनाएं जब सारी लागू हो रही हैं, उस वक्त एक बार फिर से पाकिस्तान परस्त आतंकवादी संगठनों ने एक बड़ी साजिश रची। 1984-85 के दौर में जैसे उस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत ने ऑपरेशन टोपैक चलाया और जम्मू कश्मीर के अंदर जिहाद के बैनर के तले कश्मीरी पंडित, कश्मीरी सिखों।
PP News Line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें
जेम ऑप्टिशियंस,
जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।